हेलो गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी dessert की रेसिपी जो घर पर रही सामान से ही ready होगा और कुछ ही टाइम में बनकर ready हो जाएगा और खाने में सबको पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले बाउल में सूजी लेंगे आधा कप जितना और उसी नाप से आधा कप जितना मैदा लेना है। यहाँ पर दोनों का नाप सेम रखना है। अब हम इसमें यहाँ पर दही ऐड करेंगे। दही हम वन फोर्थ कप जितना लेंगे। दही को अच्छे से फेंट लिया है, आप देख सकते हो दही की कंसिस्टेंसी। अब हम इसमें वन फोर्थ कप जितना तेल ऐड करेंगे। तेल हमने यहाँ पर सींग तेल लिया है, अच्छे से ऐड कर लेंगे। अभी हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। इंस्टेंट ये dessert बनकर ready होगा, आप ज़रूर ट्राई करें। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर थोड़ा बहुत पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा ऐड नहीं करना है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी ऐड करने के बाद कंसिस्टेंसी देख सकते हो, थोड़ा बहुत बेहतर जालीदार भी हो गया है बर्फ़ी जैसा, क्योंकि हमने यहाँ पर दही ऐड किया है। अब हम इसमें बेकिंग पाउडर ऐड करेंगे एक चम्मच जितना, और यहाँ पर बेकिंग पाउडर ही ऐड करना है, सोडा या इनो नहीं यूज़ करना है। अब हमें इसको हल्का सा मिला लेंगे, ज़्यादा चलाना नहीं है, थोड़ा बहुत मिलाना ही है। आप देख सकते हो यहाँ पर कंसिस्टेंसी भी ज़्यादा स्मूथ नहीं है, बाइंडिंग भी अच्छे से आ गया है। अब हम सेट करने के लिए पंद्रह मिनट एक तरफ छोड़ देंगे। तब तक हम चीनी की चाशनी बनाकर ready करेंगे। यहाँ पर एक कप जितनी चीनी लेंगे, उसी कप के नाप से पानी ऐड करना है और चीनी को मेल्ट होने देना है। अब हम गैस की फ्लेम मीडियम रख के थोड़ा पहला उबाल आने देंगे। उबाल आना शुरू हो गया है। अब हम केसर ऐड करेंगे, इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर पूरी हार्ड चाशनी नहीं बनानी है, चीनी मेल्ट होके थोड़ा घाटी हो जाए तब तक हमें मेल्ट होने देना है। दो मिनट हो गई है और पहले से गाढ़ी भी बन गई है और थोड़ी चिपचिपी भी लग रही है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर लेंगे और साइड में रख देंगे। पंद्रह मिनट हो गई है, आप बेहतर की कंसिस्टेंसी देख सकते हो। सूजी ने जितना पानी एब्जॉर्ब करना था वो कर लिया है, पहले से थोड़ा बहुत ठीक भी हो गया है। अब हम वापस पानी ऐड करेंगे दो चम्मच जितना, थोड़ा स्मूथ बनाएंगे, इसको थोड़ा चला लेंगे और स्मूथ बना लेंगे।
पहले से स्मूथ हो गया है। अब हम इस बैटर को बिस्किट बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पर हमने दूध की पन्नी ली है, उसको अच्छे से वॉश करके एक साइड में खोल लिया है और पन्नी को ग्लास में रख दिया है क्योंकि हमें पन्नी में बेतर ऐड करना है। थोड़ा थोड़ा करके हम बेतर को पन्नी में ऐड कर लेंगे, जितना आए उतना भर लेंगे। पन्नी में बेतर ले लिया है और एयर ना रहे इस तरह से टाइट कर लिया है, कॉर्न बना लिया है। दूसरी तरफ तेल भी गर्म करने के लिए रख दिया है। अब हम कट करके बिस्किट बनाना शुरू करेंगे। जैसे jalebi के लिए कट करते हैं उसी हिसाब से कट करना है। Jalebi की तरह ही राउंड शेप में बेतर को तेल में रखते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। आप देख सकते हो यहाँ पर jalebi जितना लंबा नहीं करना है, छोटा-छोटा ही बनाएंगे। आप देख सकते हो कितना बना रहे हैं। तेल गरम होने के बाद ही हमें बेतर को इस तरह से रखना है। हमने तेल में जितने आए उतने रख दिए हैं। थोड़ा चला के सेट कर लेंगे और सारे बिस्किट तेल में तैरने लगे तब तक हमें फ्राई करना है और ऊपर की तरफ तेल से स्प्रिंकल करते जाएंगे। अब हम इसको पलट लेंगे और दूसरी साइड भी सुनहरा कलर होने तक होने देंगे। आप देख सकते हो एक साइड बहुत ही अच्छे से कलर आ गया है। आप बिस्किट को जो शेप में बनाना चाहते हो वो शेप में बना सकते हो और दूसरी तरफ पलटने के बाद दो से तीन मिनट ही पकाना है क्योंकि बीच से तो पहले से पक गए होंगे। अब हम पलट के देख लेंगे और जो पूरा सुनहरा कलर आ गया है उसको हम निकाल लेंगे और बाकी के होने देंगे। हम निकालते जाएंगे जो हो गए हैं वो, और तेल से निकाल कर सीधा हमें चीनी के चाशनी में ही ऐड करना है। यहाँ पर चाशनी थोड़ा गर्म होना चाहिए तभी ये बिस्किट के साथ सेट होगा और बिस्किट भी यहाँ पर थोड़ा गर्म होना चाहिए तब जाके ये dessert कंप्लीट होगा। दूसरी तरफ हम बिस्किट को फ्राई भी कर लेंगे। सारे ऐड कर लिए हैं, पंद्रह मिनट सेट होने देना है और बाकी के फ्राई कर लेंगे। पंद्रह मिनट हो गई है, हमारा dessert अच्छे से चाशनी में सेट हो गया है और मीठा भी हो गया है। अब हम इसको प्लेट में निकाल लेंगे। इस तरह से सारे dessert ready कर लेंगे। हमने प्लेट में लेके ऊपर से ड्राई फ्रूट से गार्निश कर लिया है। हमने यहाँ पर बारीक कट की हुई पिस्ती ली है। आप भी ये recipe देखकर ज़रूर ट्राई करें। आपको हमारी recipe पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें।